हम इन सारे चीजों पर बात करेंगे ठीक है अभी हम लोग पहले ना भी बात करने वाले आज जर्बे इसक पर आज आज जो बी कोशिंट से हैं उसको आप इंच्वे में आंसर नहीं कर पाते ठीक से तो उसके लिए मैंने क्या किया है आप लोग अप लोग बनाई है जो कि पर भी दिखरी है end to end जो भी आपको सीखने के जरुत है एक general entry को pass करने के लिए वो सारे चीज़े मैंने इसके अंदर cover कर रखी है ठीक है तो फिर ये book के बारे में आगे और बात करेंगे आप लोग आचुके और तो हम लोग चलोग काम करते हैं अपने हम इसके साथ start करते है ठीक है आप लोग को comment में अंसर करने होंगे मैं आप लोग इसे questions जब भी पूछूँगा तो सबसे पहले जो आपका question number one है हमाई तरफ से corporate वाला pays $60,000 for advertising expenses और यह आपका पूरे साल का expense है तो हम लोग को बतानी है कि हमारी channel entries में क्या होगी देखो यहां पर हमारा सबसे पहले समझते हैं हो क्या रहा है question में हम लोगों ने advance पे कर दिया है आपका एक तरह साब क्या सकते हो prepaid expense को हमने 1000 से लेकिन जो आप में से बहुत सारे लोगों ने entry मिस कर दी वो हमारी क्या थी कि एक साल का इन लोगों ने advance पे किया है लेकिन उसके अंदर से एक महीने का तो अब expense हमारा credit करेंगे ना month end के time पे तो उस एक 5000 होगा वो हर महीने 55000 का हम लोग यूटलाइस करते जाएंगे तो 55000 से हमारा prepaid कम होता जाएगा okay mcx देखो हमने सबसे पहले क्या किया 60000 का prepaid expense पे किया तो prepaid expense to bank कर दिया 5000 से और उसके बाद हमारा क्या होगा 50000 का जो expense है क्योंकि महीने में हम यूटलाइस भी करते जाएंगे तो उस 5000 को हमने expense के entry क्या होती है लोग चलते है अपने second question पर corporate वाला performs services for a customer in December but does not receive payment until January of the following year the revenue for services performed in December is 5000 what will be the journal entry in December and what will be the journal entry in January cricket lovers sir आप यह पीपीटीब टेलिग्राम चनल पर दे देना ठीक है जी मैं यह पीपीटीब टेलिग्राम चनल पर दे दूगा आप लोगो एक्चिली मैं अपनी website पर डाल लूगा है तो आप वहां से download कर सकते हो कैसे करना है मैं आपको भी बता दूगा ठीक है अभी आप लोग एंड तक बने रहे ना मैं आपको बता दूगा आप यह कहां से लिसकते हो और आप मेंसे जितने लोगों को अगर मालो मेरी book भी चाहि है तो आप book कहां से लिसकते हो मैं आपको भी बता दूगा ओके आप में से आप लोगों ने जो पिछले question में mistake की थी क्या हो कर रहे है आप लोग कि आप लोग सिरफ एक entry बता रहे है यहां पर देखो मैंने आपसे दो entry पूछी इस question के अंदर पहली entry हमारी होने वाली है कि आपका जो December में क्या book हो रहा है 5000 से और आपका second entry होगे January की तो आप लोग दोनों entry बताओ मेरे को ठीक है जी चलिए आप लोगों ने बहुत सारे लोगों के सही answer भी आया अब हम लोग बात करते है कि इस question की actual entry होनी क्या चाहिए तो देखो सबसे पहले क्या है corporate वाला ने पर save निकिया उसकी हमको यहाँ पर entry book करनी है तो जब भी हम कोई भी अपनी यहाँ पर service provide करते हैं तो एक तरह से आप कह सकते हो customer के लिए sales है correct तो आप लोगों अगर आप sales करते हो normally cash के लिए तो आप entry करते हो bank account debit to cash लेकिन क्योंकि आप लोगे पास यहाँ पर bank में अभी पैसा नहीं आ रहा है तो आपका यहाँ पर एक receivable बनेगा ठीक है आपको किसी से पैसा लेना है अब आप मेंसे चाहे किसी ने उसको accruid income बोला हो यह accounts receivable बोला हो आपका मतलब कोई भी ऐसे similar term अगर आप use कर रहे हो तो आपका वो correct है तो आपका receivable account debit यह accruid income account debit और आपका credit क्या ह यहाँ पर sales या जो भी आपने services की है ठीक है second question January में क्या होगा जब आपको पैसा receive हो जाएगा तो आपका debit होगा bank account और credit क्या होगा पहले जो आपने receivable बनाया था तो चाहे आपने accounts receivable account में डाला हो उसको या फिर accruid income में डाला हो आपका दोनों में से जो भी मतलब आपने term यूज की होंगी उसके according आप उसको credit कर जब आपने December में services दी और उस time पर आपके पास कोई भी अगर income receive नहीं होई तो आप उसको एक तरह से sales की तरह treat कर सकते हो अपनी जिसके लिए आपको पैसा receive नहीं हुआ तो अगर आपको cash receive नहीं होता तो आपका क्या बनता है debtor तो आ आपने जो भी debtor बनाया था उसको आपको reverse कर देना है और जो भी आपको यहाँ पे cash होगा मतलब जो आपको bank में cash receive हो रहा है उसको आपने debit ठीक है like कर तो stream कर आपके बाती लोग को भी जाए notification तो हमारा next question है corporate वाला pays 1,20,000 in rent for the next 6 months in advance in January और आप लोग को बतानी है इसकी entry मे महीने के end पे क्या वो prepaid रहेगा नहीं न एक महीने के services तो आप use कर लोगे तो आपको second entry बीको करनी होगी न कभी आपसे कोई entry पूछे तो इस तरीके से सोचो अगर आप मालो hire हो चुकियो आप किसी company के अंदर और जब आप तब answer कर रहे होगे तो month and close पे तो आपका एक मही महीने के services आप already use कर चुकी होगे तो अगर आपने 6 महीने के advance पे भी किया था तो जब तक आप month books को close करोगे तब तब तो सर्फ 5 महीने के advance रहेजाएगा एक महीने के services तो आपने use कर ली न तो जो service use की उसकी entry भी तो बतानी होगी न अब आप लोग समझके कोई भी entry अगर आप से पूछ रहे हैं तो prepaid अगर केस में आपको क्या ध्यान रखना है कि आपका अगर किसी महीने की services आपने utilize कर लिया है तो उसको आप properly book करोगे उसकी भी आप entry दिखाऊगे चीक है जी next question पर बड़े prepaid rent account debit to bank account then rent account debit to prepaid rent account ठीक है अब हमारे next question है corporate वाला has paid interest on outstanding term loan for March in April तो आप लोग को general entry बतानी है मेरे को कितनी general entry होगी कौन से महीने में क्या entry होगी आप लोग फटा पट से बताओ accrual में क्या होता है जिस महीने का expense होता है हमको उस महीने ही record करना होता है हमारा यहाँ पर March में क्योंकि interest pay करना था लेकिन हमने pay नहीं किया तो current liability बनेगी तो आप लोग यहाँ पर entry क्या कर सकते हो interest account debit to outstanding interest अब आप इस outstanding interest के जगा interest payable या फिर accounts payable कोई भी similar current liability nature का account यूज कर सकते हो depending upon कि आप किस तरीके की you know जहां भी आप जिस firm में काम कर रहे हो जिस company में काम कर रहे हो वहां पर कुन सी term यूज कर रहे हो उसका recording आप कोई से भी current liability इनमें से बना सकते हो चाहे आप outstanding interest बनाओ चाहे आप interest payable बनाओ चाहे आप accounts payable बनाओ ठीक है तो आपका interest expense debit to आपकी current liability ज हतम करना तो क्या करते हैं उसको debit करते हैं और credit क्या करेंगे हम हमारा जो bank account है क्योंकि bank से हमारा पैसा जाए बुक कहा मिलेगी starting में जो दिखाई थी cricket lover यह book मिल जाएगी मैं आपको link दिदूंगा मेरी website पर मिल जाएगी आप लोग जितने में भी participate कर रहे हो उनमें से दो लोगों को तो मैं यहाँ पे as a gift देने वाला हुग और बाकी लोग जो है वो अपना मेरी website पर जाके इसको ले पे नहीं किया था तो expense हमारा कभी भी होगा तो हमारी entry क्या होगी यह आपकी देखो entry होगी March के अंदर फर्स वरली ठीक है और April में क्या होगा अब हमारा जो ही अकाउंट पेबल है इसको हमको हटाना है क्योंकि मैंने liability पे कर दी और मेरा यहाँ पे अब जाएगा bank से पैसा तो मैंने यहाँ पे bank account डाल दिया यह मेरी April में होगी second entry और यह वाली जो मेरी entry है first वाली यह होगी मेरी March में ठीक है तो हमारा next question क्या है corporate वाला sells a delivery truck that has a book value of two lakh four one fifty the accumulated depreciation on the truck is one lakh आप लोगो को पता नहीं है इसकी general entry क्या होगी ठीक है आचलो हमने इसके answer पे डिसकस करते है तो सबसे पहले मेरे क्या होगा bank account मेरा यहाँ पर debit होगा bank account मेरे कितने पैसे हैंगे कितने का भी करा है यहाँ पे मेरा ट्रक एक लाग पचास जार का मेरे ट्रक भी करा है ठीक है अब accumulated depreciation का मेरा जो balance होता है वो होता है credit balance तो मै है यहाँ पर उसको भी debit करूगा कितने से होगा मेरा debit accumulated depreciation पचास जार से और उसके बाद आपका debit हो गया और मेरा credit क्या होगा मेरा जो assets था यानि कि ट्रक यह मेरा कितने से होगा accumulated अब आप सब लोगों पता होगा जो हमारे accounting होता है वह डबल आपका entry book system पे होता है यानि जितना आपका debit होगा उतना ही आपका credit होगा लेकिन क्या इस question में मेरी जर्नल एंट्री यह balance हो रही है फिलाल ठीक है यह देखो दो लाग का ट्रक था गेड़ लाग में बेच दिया एर लाग उस पर depreciation हो चुका था यानि मेरा 50,000 का अभी भी balance रहा गया तो वो मेरा 50,000 जो था वो मेरे को profit हो गया चिक है जी उपर भी डाइलाग हो गया और नीचे भी डाइलाग हो गया मेरी general entry balance हो गई और यह entry भी complete हो गई किसे को doubt है तो हमारा जो next question है corporate वाला sells a delivery truck that has a book value of 2 lakh for 80,000 the accumulated depreciation is 1 lakh आप लोग को बतानी है general entry अब यह मत तोचना है कि same question है मैंने यहां पर amount change कर रखे हैं तो आप लोग बताओ कि इस वाले question में हमारी entry किया होगी और यह वाला question बहुत जल्दी करना है आपको तो कि similar है आपका बिछले question जैसे है बैंक देको मैंने कहा किया है बेचा हमने से 80,000 में तो bank account डेविट 2 lakh से नहीं होगा तो हमारा जो अगला question है corporate वाला sold goods to a customer in another country for $10,000 and the exchange rate at the time of transaction was $1 is equals to 80 rupees but by the time the company received the payment the exchange rate has increased to $1 is equals to 80 rupees आप लोगों को फटा फट से बजानी है इसकी जनल एंट्री ओके आई थिंक आप सब लोगों में से maximum या तो fresher है या पेर आपका काम करते हो domestic companies में तो आप लोगों को idea नहीं होगा उसका exchange rate करेकिन अच्छा है ना इसलिए तो हम लोग यह session भी कर रहे है तक कि आप लोग प वगरा होते रहती है तो कई बर क्या होता है कि किसी candidate को अगर मानलो आप में से receive होता है कोई virtual drive का link जहां पे multiple मतलब लोगों की hiring चल रही हो तो आप लोग क्या कर सकते हो अगर आप बाकी लोगों की मदद करना चाते हो तो आप लोगों लिंक मेरे साथ share कर सकते हो मैं community post में लिंक डाल लिया करूगा और बाकी लोग भी जॉइन कर पाएंगे इससे क्या होगा आप भी आप इंट्रिव दे पाऊगे और बाकी लोग भी जाके walk-in की तरह जूम गॉल पे अपना इंट्रिव दे पाएंगे तो अगर आप में से कोई भी कभी किसी बाकी दूसरे लोग चल रही है और मैं अपने टेलेग्राम चैनल पर पेटा फट से पोस्ट कर दिया गरूंगा उसको और अपने कमेंटी पोस्ट में भी डाल दूगा ताकि बाकी लोग को भी पता चल जा और वो लोग भी अप्लाई कर सकते कॉमेंट्स हमने बहुत पढ़ लिया अब एक 5 difference आएगा और currency के rate change होते रहते हैं या आप सब लोग को clear होगा हमारी यहां पर entry क्या होगी जिस टाइम पर हम लोग sales करेंगे उस टाइम पर क्या entry होनी चाहिए हमारी तो sales के entry क्या होती है आप सबी लोग को पता है अगर आप credit sale करोगे तो आपका debtor बनेगा ठीक है और debtor account debit होगा और sales आपका credit होगा ठीक है और sales आपकी कितने amount से होई है debtor account debit और sales यहाप सब को पता है credit sale के entry क्या होती है मेरे को आपको बताने की ज़रुत नहीं है तो इसके अंदर लेकिन मेरा amount क्या आएगा देखो मेरा 10,000$ का था और उस time पर exchange rate था मेरा 80 का तो मेरा यह आजाए यहाँ तक किसी को कोई doubt नहीं होना चाहिए किसी को है तो comment में पूछो देखो आप लोगों को पता है credit sale की जब भी हम entry करते है तो हमारा जो debtor होता है वो debit होता है और जो हमारा sales होता है वो credit होता है अब हमको amount कैसे यहाँ पर पता चलेगा मेरे को 10,000$ यहाँ पे हमने 10,000$ क लेकिन क्योंकि मैं इंडिया में हूँ अपनी accounting में इंडियन रुपीज में कर रहा हूं तो क्या मैं डॉलर में दिखाऊंगा नहीं मेरा जो answer होना चाहिए वो भी आपका answer किसमें होना चाहिए इंडियन रुपीज के अंदर होनी चाहिए तो मैंने 80 रुपे का जो rate था उस जिस ताइम पे मेरे को payment receive हो रही है उस ताइम पे मेरे क्या होगा bank account debit होगा लेकिन तब तक मेरा exchange rate change हो चुका है तो customer ने मेरे को अब भी 10,000 डॉलर ही पे किये हैं लेकिन क्योंकि currency का rate change हो गया है तो मेरे bank में जो मेरे को receive होगा वो होगा 82 multiply 10,000 आपका यानी 8,20,000 और यहा तो 10,000 यहां मेरे amount यहां तो आएगा सिरफ 8,000 तो यह जो मेरा 20,000 आया यह मेरा हो गया foreign exchange gain क्योंकि 20,000 का मेरे को फायदा हो गया क्योंकि मेरे exchange rate है वो change हो गया था ठीक है जी यह वाली interest अब को clear है कितने लोग पूछ रहे है कि जो यह book है वो कहां से ले सकते है content इसकेंद जो भी आपके theory based questions आप से पूछ सकते हैं इंचों के अंदर वो सारी चीज़े मैं आपको यहां पर cover करूँगा फिर इसके बाद हमने overview को यहां पर cover कर रखा है double entry का ताकि कोई भी entry कभी भी गलत ना हो हाँ संदीप इसके अंदर है सब कुछ मिल जाएगा आपको पहले मैंन इसके questions बनाते रहूँगा और जो भी लोग यह books को यहां से लेंगे मेरी website से उन लोगों को मैं वो questions फिर से और provide करता हुगा तो यह सारी चीज़े मैंने cover कर रखे इसके अंदर आपको यह सारे topics हैं आप लोग देख सकते हो ठीक है और मैंने book आपको पूरी नहीं देखा सक तो हमारा अगला question है corporate वाला.in company has incurred 10,000 rupees in salaries and wages for its employee but has not yet paid them at the end of accounting period what would be the general entry to recognize this accrued expense तो accrued expense की general entry बताओ फटा फट से बहुत बढ़िया salary and wages account debit to accrued salary अगला question आगया जी corporate वाला company incurred 10,000 rupees in costs associated with obtaining a loan. these costs are considered deficit financing costs and are amortized over the term of loan if the loan is for 5 years and the company uses the straight line method of amortization what would be the general entry? last question मैंने बचा के रखा था आप लोगों के लिए जो सबसे best question होने वाला है अब देखते हैं आप में से कितने लोग जो है इस question का answer ठीक से देते हैं सबसे पहले देखो क्या हो रहा है यह मेरा 10,000 का जो cost है वो मेरा cost आ रहा है क्योंकि मैंने एक loan के लिए अब मतलब एक loan process कराने के लिए अलग से कोई मेरा करचा हो रहा है ठीक है तो यहां पे मेरा debit क्या होगा amortization का जो मेरा expense है वो होगा मेरा debit 2000 से और मेरा यहां पे credit क्या होगा deferred financing cost ठीक है अभी हम इसको explain भी करेंगे कि यह कैसे आया अब यह जो आपका 2000 है वो कैसे आया मेरा खर्चा क्योंकि मेरा जो total expense था मेरा total expense था और यह मेरा पांट साल के लिए खर्चा है तो मेरा एक साल का खर्चा कितना आ जाएगा 2000 ठीक है तो यह मेरा annual write-off जो भी मैं करूंगा इस expense को amortization expense मेरा 2000 से debit होगा और मेरा debit financing cost जो है को 2000 स से खतम हो जाएगा ठीक है इसे के साथ हमारा आज का session आज हम end करते हैं आप लोग बताओ आप लोग को कैसा लगा आप लोग को अच्छा लगा session आज का कुछ सीखने को मिला क्या बुक कहां से मिलेगी यार corporate वाला dot in जो मेरी website है आपको वहाँ पर जाना होगा मैं आपको ए गल्दी मिलपे